हम MANETs या mobile ad hoc networks पर मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन यानी कि एमसीक्यूज और उनके Explanation देख रहे हैं। MANETs आर यानी कि MANET क्या है? ऑप्शन है हमारे पास infrastructure oriented, infrastructure less, partially infrastructure oriented और पार्शियली infrastructure less. अब क्या लगता है आपको क्या सही उत्तर है इसका? जी बिल्कुल सही, ऑप्शन बी infrastructure less, यानी कि कोई बिल्डिंग नहीं लगानी है, कोई टावर नहीं लगाना है आपको। MANETs या इसे कहें mobile ad hoc networks, ये एडहॉक है, यानी ऐसे network जिस पे कहीं भी आपको infrastructure, बिल्डिंग, टावर या वायर्स लगाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। जैसे routers और access points की जरूरत होती है, यहां नहीं पड़ेगी। बनिस्बत इसके जो nodes हैं या सिस्टम्स हैं MANET में, वो डायरेक्टली बात करते हैं आपके सबसे करीब के पास से। इसमें मल्टीपल हॉप में बात होती है, तो एक तरीके से टेम्पररी network बनता है ऑन the fly, यानी network बनता है, बिगड़ता है, बनता है, बिगड़ता है, network चेंज होता रहता है। इससे क्या होता है कि जो MANETs काफी flexible हो जाते हैं, यानी कि आपको जरूरी नहीं है कि कोई एक topology फॉलो करें। इसके अलावा ऐसे सिनेरियोज जहां पर infrastructure लगाना या बिल्डिंग बनाना या ब्रिज बनाना पॉसिबल ही नहीं है, जहां प्रैक्टिकल भी नहीं है, जहां आप सोच भी नहीं सकते, जैसे मान लीजिए कहां कहीं पर भूकंप आ गया, मान लीजिए कहीं पे कोई बड़ा डिजास्टर हो गया, तो वहां पर आप क्या करेंगे? या फिर मिलिट्री ऑपरेशन, वहां पर अगर आप कोई भी चीज बनाते हैं infrastructure, वो तो पहले ही खराब कर दी जाएगी, तोड़ दी जाएगी। इसीलिए इसका सही उत्तर है infrastructure less. MANETs support following topology. अब इसमें ऑप्शंस हैं स्टार, मेश, रिंग या not fix, यानी कि कोई भी topology नहीं। क्या लगता है आपको? जो जो सही आंसर है इसका वो आप बिल्कुल सही समझ रहे हैं, not fixed, यानी कोई भी topology नहीं। ये MANET या MANET network ये कोई topology फॉलो नहीं करता है, क्योंकि अगर नेटवर्किंग की बात करें तो हमारे पास अलग अलग टोपोलॉजीज होती है, ring, mesh, star, fully connected, line topology होती है, ट्री होती है, बस होती है। तो ये सारी इसमें काम नहीं करती हैं क्योंकि यह एडहॉक network है। ओके, यानी कोई भी फिक्स topology फॉलो नहीं करता है mobile ad hoc network. जैसे जो ट्रेडिशनल wired networks हैं जो पुराने तौर पे चले आ रहे हैं, आज भी चलते हैं, MANETs dynamic है, चेंज होता रहता है, परिवर्तन होता रहता है, यानी कि जो network topology है वो आप डिसाइड कर ही नहीं सकते, क्योंकि जो मोड nodes है इसके अंदर वो मूव कर रहे हैं, यहां से वहां जा रहे हैं, तो नोड जुड़ रहे हैं, नोड अलग हो रहे हैं। ओके, तो nodes जो है MANET में वो एक तो पहली पहली बात वो फ्रीली मूव कर सकते हैं, join भी कर सकते हैं network को और उसे छोड़ भी सकते हैं किसी भी समय पर, कनेक्शन कभी भी बना सकते हैं और किसी भी दूसरे नोड के साथ जो एक हॉप पे है, दो हॉप पे है, स्पॉन्टेनियस तरीके से कनेक्शन बनता है। इसका मतलब यह है कि जो network topology है MANET की वो फिक्स नहीं है, कोई इसमें infrastructure नहीं होता है, ये परिवर्तित होती रहेगी, हर समय चेंज होती रहेगी। जैसे नोड मूव करेंगे और आपका एक जो दायरा है वहां तक आपकी बातचीत चलती रहेगी, तो interaction आपका nodes के बीच में चलता रहेगा। M2M, अब ये M2M क्या है? M2M इसमें देखिए ऑप्शन अपने पास है Mac to Mac communication, machine to Mac communication, machine to machine communication और मैक टू machine communication. क्या लगता है आपको, क्या सही उत्तर है इसका? बिल्कुल सही आपने सोचा है, इसका उत्तर है C, machine to machine. M से machine, टू मतलब टी ओ वाला टू को टू लिखा गया है इसमें, और फिर अगेन machine. तो जो टेक्नोलॉजी है जो आपको ये बताती है या एनेबल करती है कि आप बातचीत कर सकते हैं, कम्युनिकेट कर सकते हैं दो या दो से अधिक devices में बगैर किसी इंसान के। ह्यूमन interaction की जरूरत नहीं है, आदमी की जरूरत नहीं है, औरत की जरूरत नहीं है, यानी communication अपने आप होता है। यहां पर आपका डेटा का एक्सचेंज हो रहा है, डेटा की शेयरिंग हो रही है, इंफॉर्मेशन की शेयरिंग हो रही है दो अलग-अलग मशीन्स के बीच में। वो आपस में इंटरैक्ट करते हैं, वो आपस में कोलैबोरेट करते हैं, लेकिन ये सब ऑटोनोमस हो रहा है, अपने आप हो रहा है। M2M, ध्यान रखिए, M2M का मतलब ये है कि आपस में बातचीत बगैर इंसानी इंटरफेरेंस के, इंटरफेरेंस तो नहीं कहूंगा इसे, बगैर इंसान के जरूरत के। अगर M2M में आप ये समझ गए कि इंसान की जरूरत नहीं है तो यही आपके लिए काफी है। ओके, जैसे अब आप सोचिए कहां कहां यूज हो सकता है या यहां कहां कहां यूज होता है। हेल्थ केयर में होता है, ट्रांसपोर्टेशन में होता है, मैन्युफैक्चरिंग में तो इसका बहुत यूज है। आप एक machine बना देते हैं ऑटोमेटेड और उसमें इंसान की जरूरत नहीं है, वो अपना काम करती रहती है, यानी कि आपके प्रोसेस को एफिशिएंट और ऑटोमेटेड बना देता है M2M। With respect to WSN coverage problems, the OGDC algorithm is an acronym for. Acronym का मतलब होता है इसका खुला क्या होगा, OGDC का फुल फॉर्म क्या होगा। ऑप्शन आपके पास है optimal geographic density control, optimal geographic distance control, optimal geographic distance coverage, optimal geographic density coverage. क्या लगता है आपको, क्या सही उत्तर है इसका? बिल्कुल सही सुना, बिल्कुल सही समझा आपने। इसका उत्तर है option number A, optimal geographic density control. देखिए साहब, ये एक एल्गोरिथम है। WSN का मतलब होता है वायरलेस सेंसर network. WSN में जैसे लाइट सेंसर है, हीट सेंसर है या ट्रैफिक सेंसर है, बहुत सारे सेंसर्स होते हैं ना। अब ये WSN में आते हैं। अब आपको अलग-अलग एक पर्टिकुलर एरिया में आपको सेंसर्स रखने हैं, इस तरीके से रखने हैं कि पूरा कवर हो जाए। तो ये OGDC optimal geographic density control algorithm आपको बताता है कि भाई ये एरिया आपको मिला है, यहां पर आप इतने आपको, अ, सेंसर्स मिले हैं, इसको ऐसे रखेंगे कि मैं बहुत बढ़िया ये कवरेज दे दे। यानी जैसे मान लीजिए आपको मैसेज ज़्यादा मैसेज ना भेजना पड़े, ब्लाइंड स्पॉट्स होंगे, ब्लाइंड पॉइंट्स होंगे, उनको आप पकड़ सकें या फिर उनको अवॉइड कर सकें, यानी फुल कवरेज मिले। तो OGDC का जो मेन एम है, इसका जो उद्देश्य है वो ये है कि ज्योग्राफिक डेंसिटी यानी कि एक पर्टिकुलर एरिया, ज्योग्राफिक एरिया, उसका कवरेज पूरा का पूरा हो जाए और वायरलेस सेंसर networks वहां पर स्थापित हो सके। तो इसका मतलब ये हुआ कि आप डेंसिटी, कितने सेंसर्स कहां लगने हैं, कितने ज्यादा कहां लगने हैं, कहीं ज्यादा लग सकते हैं, कहीं कम लग सकते हैं, ताकि पूरा कवरेज हो सक हो जाए और network का परफॉर्मेंस भी बेहतरीन रहे।
तो अगर आप स्ट्रेटेजिकली देखें तो होता यह है कि हम कहाँ रखें, ये तो कोई ना बताएगा ना, वो कौन बताता है? O G D C. O G D C algorithm आपको बताता है कि इतने हैं तो यहाँ रखो तो बेस्ट रहेगा, अदरवाइज आपका परफॉर्मेंस ऑप्टिमाइज नहीं रहेगा। For testing the performance of ad hoc network most accurate approaches. अब आप इसको एडहॉक network बोलो या कोई भी network बोलो, सबके लिए सही उत्तर हो। Simulated analytics, test bed, none of these अपने पास ऑप्शन है। आपको क्या लगता है सही ऑप्शन क्या है? Simulated analytics, test bed, none of these. बिल्कुल सही समझा आपने, test bed. Test bed option C बिल्कुल सही है। देखिए टेस्ट बेड का मतलब क्या होता है कि एक ऐसा हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर हमको परिदृश्य, एनवायरनमेंट, पर्यावरण मिले जिससे हम टेस्ट कंपोनेंट्स का इस्तेमाल कर सके, क्योंकि हमारे पास अल्टीमेट सिस्टम तो है नहीं, अल्टीमेट सिस्टम फाइनल सिस्टम है नहीं, लेकिन एक ऐसा हम दायरा बना ले, एक ऐसा हार्डवेयर सॉफ्टवेयर का कॉम्बिनेशन बना ले कि एक्चुअल network जैसे बनेगा वैसा बन जाएगा। ओके, तो बेसिकली क्या हो रहा है, टेस्ट बेड में हम रियल वर्ल्ड एनवायरनमेंट, एक तरीके से सिमुलेशन होता होता है उसका, कि जहां पर network को एक्चुअल ऑपरेट करना है उसको बनाना है आपको। तो इससे ये होता है कि भाई आपका टेस्ट बेड, क्योंकि हार्डवेयर तैयार नहीं है, आपका सॉफ्टवेयर तैयार नहीं है, फिर भी हमको टेस्ट तो करना है। ओके, एक्चुअल एनवायरनमेंट क्रिएशन है ये। तो इससे क्या होता है, बहुत, बहुत बेहतरीन टेस्टिंग होती है, एक्यूरेट हो जाती है। और उसी समय आप network परफॉर्मेंस भी बता सकते हैं, क्योंकि आपकी सेटिंग कंट्रोल्ड है, आपने हर सेटिंग आपके हाथ में है। तो ये एक सिमुलेशन है, जैसे आप हवाई जहाज पहले तो नहीं चलाते, पहले आप हवाई जहाज का एक सिमुलेटर चलाते हैं, कार का सिमुलेटर चलाते हैं। तो सिमुलेटर में ये है कि जो सिमुलेटर का ऑप्शन यहाँ पर दे रहे हैं वो बहुत ज्यादा रियल वर्ल्ड को तो नहीं बता पाएगा आपको, आपको हवाई जहाज में बैठना ही पड़ेगा। जबकि एनालिटिक्स जो है वो आपको कॉम्प्रिहेंसिव असेसमेंट नहीं दे सकता। इसीलिए जो टेस्ट बेड है ये आपको बहुत शानदार, बहुत क्लियर, बहुत एक्यूरेट, बहुत रिलायबल, जिसपे आप विश्वास कर सकें परफॉर्मेंस का, उसको इवैल्यूएट करके बताता है कि भाई एडहॉक network या कोई भी network कैसा परफॉर्म करने वाला है। Terms piconet and scatternet are associated with. अच्छा, ये किसी एक चीज से दोनों एसोसिएटेड है। ऑप्शन अपने पास है वाईफाई, जिगबी, ब्लूटूथ और लैन, लोकल एरिया network. क्या सही उत्तर है इसका? आप बिल्कुल सही सोच रहे हैं, इसका उत्तर है ऑप्शन सी ब्लूटूथ। बिल्कुल सही, ब्लूटूथ से ही रिलेटेड है पिकोनेट और स्कैटरनेट। ब्लूटूथ है क्या? एक शॉर्ट रेंज, बहुत कम दूरी का एक वायरलेस टेक्नोलॉजी है, आपको वायर का इस्तेमाल नहीं करना पड़ता, ये एक स्टैंडर्ड है। इससे यह होता है कि आप एक फिक्स्ड, आपके पास एक सेटअप है और आपके मोबाइल डिवाइसेस है जो मूव कर रहे हैं, उनके बीच में कम्युनिकेशन हो सके छोटे डिस्टेंसेस पे, और एक तरीके से आप पर्सनल एरिया network यानी कि पैन बनाते हैं ब्लूटूथ के जरिए। देखिए ब्लूटूथ के बारे में थोड़ा और बता दूं, जो इसका ट्रांसमिशन पावर होता है वो 2.5 मिलीवाट से ज्यादा नहीं होगा। 2.5 मिलीवाट ब्लूटूथ बिल्कुल ध्यान में रखिएगा। दूसरा यह है कि इसका डिस्टेंस 10 मीटर से ज्यादा नहीं होता है, शॉर्ट रेंज के लिए है ये। अब आते हैं हम पिकोनेट। पिकोनेट एक्चुअली क्या है कि ये एक network ब्लूटूथ डिवाइसेस का है, जहां पर एक डिवाइस काम करेगा मास्टर की तरह और दूसरे काम करेंगे उसके स्लेव की तरह, यानी एक मालिक होगा बाकी उसके नौकर होंगे। क्लियर? ये पिकोनेट हो गया। अब स्कैनर स्कैटरनेट पे आइए। ये स्कैटरनेट अलग अलग पिकोनेट का network बनता है, जिसमें अलग अलग पिकोनेट्स आपस में बात कर सकें। पिकोनेट क्या हुआ? एक डिवाइस मास्टर, एक डिवाइस बाकी डिवाइस स्लेव, एक पिकोनेट बन गया। ऐसे अलग अलग पिकोनेट जब काम करेंगे आपस में तो स्कैटरनेट बन गया। अब ये वाईफाई क्या है? वाईफाई तो आप जानते हैं वायरलेस फिडिलिटी है ये। ये वायरलेस network टेक्नोलॉजी है। खासतौर पे लैन लोकल एरिया network में इसका इस्तेमाल होता है, उसी के लिए ये नाम लिया जाता है वाईफाई। और जो जिगबी आप देख रहे हैं, जहां पर आपके पास पावर और कम करना है, लो पावर वायरलेस कम्युनिकेशन है, ये कम वायरलेस है, वायर इसमें भी नहीं लगता, लेकिन लो पावर्ड है और बहुत छोटे डिस्टेंस के लिए होता है। Self chop property of MANETs signify. अब mobile ad hoc network के में ये सेल्फ चॉप क्या है? देखिए ऑप्शन अपने पास है configure heal optimize protect, communicate heal optimize protect, configure heal organize protect और कम्युनिकेट हील ऑर्गेनाइज प्रोटेक्ट। क्या लगता है आपको क्या सही उत्तर है? देखिए MANETs में जो सेल्फ चॉप है वो है option A, configure heal optimize protect. तो ऑप्शन ए सही है। देखिए जो सेल्फ चॉप है, ये प्रॉपर्टी या फीचर या इसकी जो कलाकारी है वो ये है कि MANETs आपको ये बताएगा कि भाई MANET खुद ही अपने आप को कॉन्फ़िगर कर सकता है, अपने आप ऑटोमेटिकली जो भी कनेक्शन है उनको बनाएगा, एड्रेसिंग सारी जो चाहे I P V four I P V six हो, अपने आप को ठीक करेगा, हील करेगा, कोई परिवर्तन है उसके हिसाब से अपने आप को चेंज करेगा, और अगर कोई गलती हो गई या कोई फेलियर हो गया उससे अपने आप को निवारण उसका अपने आप कर लेगा। और अगर परफॉर्मेंस अगर ख़राब हो रहा है तो आप उसको ऑप्टिमाइज करेगा, जो आपके रिसोर्सेज यूज़ करेंगे उसको बहुत अच्छे से एफिशिएंटली यूटिलाइज करेगा। इसका मतलब ये है कि एक और चीज़ इसमें जुड़ जाती है, सिक्योरिटी थ्रेट। भाई आपको प्रोटेक्ट भी तो करना है, तभी तो कॉन्फ़िगर हील ऑप्टिमाइज प्रोटेक्ट आएगा। समझ में आया आपको? इससे मतलब ये है कि ये जो प्रॉपर्टी है वहां पर network सेल्फ सस्टेनिंग है, किसी की जरूरत नहीं है और अच्छी तरीके से काम करेगा अनप्रिडिक्टेबल एनवायरनमेंट। तो मुझे पूरा यकीन है कि आपने mobile ad hoc network के बहुत चंद क्वेश्चन लिए हमने आपके एमसीक्यूज, लेकिन इससे आपको ज़रूर फायदा हुआ होगा। बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी, धन्यवाद।